अभी चलिए दोस्तों पार्ट टू का नर्सरी विजिट देखते हैं। देखिए स्टैंड के ऊपर कितना सुंदर सुंदर और बूसी ग्रीन प्लांट सब रखा गया है। इसको मनी ट्री बोलते हैं। देखिए इसको घर में रखने से सुख शांति बढ़ता है। और ये प्लांट्स को देखिए, ये है hybrid dwarf variety cherry plants. कितना सारा चेरी फ्रूट हुआ है देखिए, पूरा फूल जैसा लग रहा है। और ये ये प्लांट्स मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा ये नर्सरी में। और पास में देखिए ट्रे गार्डन सब तैयार करके रखा गया है। इसको आप तुरंत लेके किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं। और पास में देखिए वेरीगेटेड जेड प्लांट्स का टोपियरी सब कैसे बनाया गया है। ये वेरीगेटेड जेड प्लांट दोस्तों मेरे पास था लेकिन ख़राब हो गया। और ये प्लांट्स देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये भी रेयर प्लांट्स है। और स्नैक प्लांट्स को कैसे डिजाइन किया गया है। और ये सारे एंथुरियम वेराइटी, एंथुरियम प्लांट्स दोस्तों इंडोर में अच्छे से चलता है और अच्छा फूल भी खिलता है। जहां आपके घर में ब्राइट लाइट आता है वही जगह पे ये प्लांट्स को आप रख सकते हैं। बहुत सुंदर प्लांट्स है, इसको भी आप खरीद सकते हैं। और ये सब आप जो देख रहे हैं बहुत सुंदर सुंदर पॉट्स में सब रेयर प्लांट्स है, इंडोर प्लांट्स सब है, इसको भी आप ले सकते हैं, लेकिन बहुत कॉस्टली है। आपको अगर अच्छा लगता है तो लेंगे, अदरवाइज़ आप दूसरा प्लांट्स भी ले सकते हैं। देखिए ये स्टैंड के सारे प्लांट्स कितना सुंदर लग रहा है, मन लगेगा कि नहीं खरीदने के लिए? बहुत लगता है दोस्तों, छोड़ के आ नहीं सकते। प्लांट्स लवर दोस्तों जितना भी रेट रेट होता है प्लांट्स खरीद कर आता ही आता है, खाली हाथ नर्सरी से कभी आता नहीं है। ऐसा तो मेरे साथ होता है, आपके साथ ऐसे होता है कि नहीं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। ये देखिए दोस्तों कितना सुंदर प्लांट सब और कितना कलरफुल और कितना रेयर वैरायटी। और ये प्लांट्स का तो मेरा मुझे नाम पता नहीं है। ये देखिए ये है टेबल पाम है, ऐसे छोटे ही रहेगा। इसको आप टेबल टॉप पे डेकोरेट कर सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे रख सकते हैं, लिविंग रूम में, ड्राइंग रूम में, जहाँ भी आप प्लेस कर सकते हैं। ये एक वैरायटी का देखिए फिलोडेंड्रॉन, ये जितने सारे फिलोडेंड्रॉन और मनी प्लांट्स का सारे वैरायटी देखिए कितने अच्छे से प्लेस किया गया है। इससे आप सीख भी सकते हैं, अगर आपके पास प्लांट्स है और आप कुछ भी नहीं किए हैं तो आप उसको ऐसे देख के डेकोरेट भी कर सकते हैं। और और ये डेफेनबेकिया है, इसका भी सारे वैरायटी है, देसी वैरायटी भी, हाइब्रिड वैरायटी भी। ये एक वैरायटी का फॉर्म देखिए, लेमन कलर का। आप ग्रीन देखे होंगे लेकिन ये लेमन कलर का। ये भी बहुत अट्रैक्टिव प्लांट्स है, इसको भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। और ड्रेसिना प्लांट्स है ये, ड्रेसिना का हाइब्रिड वैरायटी, देसी, हाइब्रिड, डुआर वैरायटी, तीनों टाइप का प्लांट्स यहाँ मिल रहा है। इतने सारे पौधे को दोस्तों देख के जाने का मन ही नहीं हो रहा है। इसीलिए दोस्तों मैं हमेशा नर्सरी जाती हूँ और कुछ कुछ प्लांट्स थोड़ा थोड़ा ले आती हूँ। ऐसे करके मेरे गार्डन इतना बड़ा हो गया, मैं अभी संभालते संभालते थक जाती हूँ। और इतने सारे बच्चे को संभालने में जो खुशी मुझे मिल रहा है दोस्तों, वो खुशी और किसी में मुझे नहीं मिलता है। इतना बड़ा नर्सरी दोस्तों, फिर भी देखिए कितने ऑर्गेनाइज में सारे प्लांट्स को रखा गया है। ऐसा नहीं कि इधर उधर प्लांट सब पड़ा है। जो सेक्शन में आप जाएंगे वही प्लांट्स आप लेकर जा सकते हैं। मुझे दोस्तों ये नर्सरी बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। आप दोस्तों ये वीडियो को प्रमोशन का वीडियो बिल्कुल भी ना समझना, क्योंकि मैं, मुझे अच्छा लगता है, जो खुशी मिलता है जो नर्सरी में, मैं वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. Gardening करें, खुश रहें, बाय।